हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके रीचेकिंग के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना था कि जो रीचेकिंग का पोर्टल है वो कब ओपन किया जाएगा। हमने दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम दिया है, हमारे एग्ज़ाम के अभी एक मंथ भी होने वाले हैं, इसके बाद रिजल्ट भी आ गया है, पर अभी तक जो री एवल्यूशन मतलब कि रीचेकिंग का जो पोर्टल है वो अभी तक ओपन नहीं किया गया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके रीचेकिंग पोर्टल के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, IGNOU ने आपका जो रीचेकिंग का पोर्टल है उसे ओपन कर दिया है। रीचेकिंग के पोर्टल पर जाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। इसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर ऑनलाइन पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको री एवल्यूशन का ऑप्शन नजर आएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर रीचेकिंग के पोर्टल पर आ जाएंगे। इसके बाद कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, ये आपको पढ़ने हैं। यहाँ पर आपको बताया गया है कि कैसे आपको अप्लाई करना है री-एवल्यूशन के लिए। यहाँ पर आपको ये क्लिक करना है। यहाँ पर यहाँ पर आपको बताया गया है री रजिस्ट्रेशन के लिए कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको बताया गया है कि आपको ये चीज़ें जो हैं ये फिल करनी है। इसके बाद ये स्टेप टू दिया गया है आपका, स्टेप थ्री। इसके बाद यहाँ पर ऐसे आपको ये सारी चीज़ें फिल करनी है। Then आपका ये जो रीएवल्यूशन है या फिर कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट है ये यहाँ पर फिल हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, नीचे जाना है, डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है। इसके बाद I agree पे क्लिक करना है। जब I agree पे क्लिक करते हैं आप तो नीचे आएगा आपने जून 2022 का एग्ज़ाम दिया है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आप दिसंबर 2022 एग्ज़ाम के लिए अपनी आंसर शीट दोबारा से चेक करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको दिसंबर 2022 एग्ज़ाम पे क्लिक करना है। इसके बाद ये जो आपका आंसर शीट का, इसके बाद ये जो आपका दोबारा से आंसर शीट का पोर्टल है ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको इनरोलमेंट नंबर, इसके बाद प्रोग्राम कोड, फिर apply for reevaluation of copy of answer script, इसके ऊपर क्लिक करना है, then login करना है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये जो आपका रीएवल्यूशन है इसका मतलब क्या है। तो IGNOU में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके एग्ज़ाम में काफ़ी कम मार्क्स आते हैं, या बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका एग्ज़ाम अच्छा गया होता है पर उनके मार्क्स जो हैं वो बहुत कम आते हैं। वो पास तो हो जाते हैं पर मार्क्स उनके जितने आने चाहिए उतने नहीं आते हैं। तो यहाँ पर क्या किया गया है, आप दोबारा से अपना पेपर चेक करवाना चाहते हैं या अपने आंसर स्क्रिप्ट मंगवाना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर IGNOU ने रीएवल्यूशन का पोर्टल ओपन किया है। यहाँ पर आपको बताया गया जब आप जनरल इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर आप अपना पेपर दोबारा से चेक करवाना चाहते हैं या फिर आप अपनी आंसर स्क्रिप्ट मंगवाना चाहते हैं तो इसके लिए क्या-क्या प्रोसेस है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करना है, आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है। जो आपका पीडीएफ है वो डाउनलोड हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है, अगर आप रीएवलेशन करना चाहते हैं, यानी कि दोबारा से अपना पेपर चेक करवाना चाहते हैं, तो यहाँ पर सेवन फिफ्टी रुपीज़ आपको देने होंगे। और इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपके जो मार्क्स हैं, इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपका जिस दिन भी रिजल्ट आया, जैसे कि आपका किसी भी पेपर का रिजल्ट आज आया है, तो आज से लगभग एक महीने के अंदर आप अपना रीएवलेशन करवा सकते हैं उस सब्जेक्ट के लिए। मतलब जिस दिन भी आपके उस सब्जेक्ट का रिजल्ट आता है, जिस सब्जेक्ट के लिए आप रीएवलेशन करवा रहे हैं मार्क्स इंक्रीज़ करने के लिए, तो एक महीने के अंदर आपको रीएवलेशन करवाना होता है। इसके बाद अगर आप अपने पेपर की फ़ोटोकॉपी या आंसर स्क्रिप्ट मंगवा रहे हैं तो इसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ पर कोर्स देना होता है। और यहाँ पर आपको ये भी बताया गया है कि ये जो है आपको पैंतालीस दिनों के अंदर, यानी जिस दिन भी आपका पेपर हुआ है उसके पैंतालीस दिनों के अंदर आप अपने आंसर की फ़ोटोकॉपी जो है वो मंगवा सकते हैं। तो ऐसे आप अपना रीएवलेशन कर सकते हैं अगर आप भी अगर आप भी अपने मार्क्स से सेटिस्फाई नहीं है, यानी कि आपके मार्क्स जितने आए हैं आप पास तो हो गए हैं पर आपका पेपर काफ़ी अच्छा गया था, आपको लगता है कि आपके मार्क्स इंक्रीज़ हो सकते हैं, तो आप रीएवलेशन कर सकते हैं। सेवन फिफ्टी रुपीज़ आपके चार्ज हैं यहाँ पर। और उसके साथ साथ अगर आप अपने आंसर बुक, इसके साथ साथ अगर आप आंसर स्क्रिप्ट मंगवाना चाहते हैं तो इसके तो इसके हंड्रेड रुपीज़ चार्ज होगा पर सब्जेक्ट। तो ऐसे आप रीएवलेशन कर सकते हैं। इसके साथ साथ रीएवलेशन कैसे करना है, तो यहाँ पर आपको कंप्लीट प्रोसेस दिया गया है। यहाँ पर नीचे जाना है आपको, यहाँ पर आपको बताया गया है कि कैसे आपको रीएवलेशन करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको बताया गया सबसे पहले तो आपको अपना email ID, mobile number, exam centre code fill करना है। इसके बाद ये सारी डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पर स्टेप टू दिया गया है, सिलेक्ट कोर्स, आपका कोर्स क्या है, किस कोर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ये आपको यहाँ पर फिल करना है। स्टेप थ्री में आपको बताया गया है after select course detail click to add request button then record will be added. यहाँ पर ऐड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपना आईडी कार्ड जो है वो अपलोड करना है। इसके बाद सेव करना है। यहाँ पर पेमेंट लिंक जनरेट होगा, आपको पेमेंट करनी है। देन आपका जो रिवलेशन है और रिवलेशन है और कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट है, इसके लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।